नमस्कार टीडी नियूस देख रहे हैं आप आपके साथ में हूँ जोदी बिहार की सिक्षा बेवस्ता लगतार सुर्ख्यों में है क्योंकि जिस तरीके से बिहार सरकार के द्वारा सिक्षा बेवस्ता में बदलाब को लेकर फर्मान जारी किया जारा है हर दिल एक नया बेव बिहार के उप्मुक मंत्री एवं रास्वा सदस्ट सुशिल कुमार मोधी ने एक वाइफिर से बिहार सरकार पर सिकंजा कसा है और बिहार में सिक्षा बिवस्ता को लेकर कई सारे सवाल दागे हैं उन्होंने कहा है कि जिस सरीके से मनमाने फैसले जो है बिहार के सिक्षा ब को भी साफ तौर पर दिखने लगा है बता दे कि बिहार में सिक्षक भरती को लेकर कई सालों से सिक्षक अभियरती जो है अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन करते आए हैं अब लेकिन सुप्रीम कोट के फैसले के बाद इस तरीके से एक बार फिर से सिक्षक अभिय जाएगी सिर्फ जो डियल्ड वाले जितने भी सिक्षक अभियरती हैं उनके न्यूकति प्रात्मिक सिक्षक के तौर पर हो गया बिस पैसले के बाद जो है तमाम जितने भी आक्रोसित नचरा हैं और वह लगतार सरकार से एक फिर से अपनी मांगों को रख रहे हैं वहीं आ पर दिख रहा है एक तरफ जहां हेड मास्टर को अब पढ़ाई लिखाई छोड़कर उन्हें बोड़ा बेशने का काम दे दिया गया है वहीं पर कुलपतियों का बेतन रोक दिया गया है अब इस तरीके के बैवहार जो हैं सिक्षक अभियरतों के साथ करना यह सरासर गलत ह कि सरीके से निदीज कुमार बिहार को बरवात करने का ठाल लिये हैं कि सरीके से बिहार की सिक्षा विवास्ता को उन्होंने बरवात करने का बीरा उठाए लिया है यह साफ तौर पर दिख रहा है क्योंकि अब इसका भुगतान जो है कही ना कहीं बिहार के जितने भी भविश्य है यानि बिहार के जितने भी युवा है छात्रे हैं उनको कहीं ना कहीं इसका जहिलना पड़ रहा है कि किस तरीके से इनके मनमाने फैसले से अब उनके भविश्य पर अशर जो है वो पड़ने लगा है बतादे कि सुसिल कुमार मोधी ने जिस तरीके से यह फैसला सुप्रीम कोट के द्वारा दिया गया है और एक तब जहां बिहार सरकार ने यह दाबा किया है कि जो भी बीट के अभी यानि जो बीट के जो सिक्षक अभी अर्थी है वो एक्जाम में बैठ सकते हैं उन है जौब मिलेगा या नहीं इस पर भी उन्होंने कोई अस्तपस्य करण नहीं दिया है इन सब मुद्य को लेकर सुशिल कुमार मोधी ने एक वार फिर से नितिश कुमार पर करारा हमला किया है और हमला के साथ उन्होंने सवाल भी दागे हैं कि आखिर आप बिहार के पिर सब्सक्राइब करूद सब्सक्राइब करने मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाब